आज की वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही जादा ट्रेंडिंग में हैं ये सभी लोग लगा रहे हैं चिया सीट का फेस पैक जो की मैंने भी यूज किया इससे सच में बहुत ही जादा अच्छा इस्टेंट ग्लो आपको तुरंत का तुरंत आपके चेरे पर ग्लो दिखेगा और बहुत ही अच्छा ग्लो जो कि आप 15500 के फेसिल कराने पर लेते हो और आपको इतनी से सस्थे बैलेंस में आपको मिल जाएगा तो इसके लिए आपको रॉमिल्क लेना होगा और रॉमिल्क में आपको चीया सीट ऐसे सोक करके रख देना होगा है कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए ढख कर रख देना होगा जब आप देखेंगे चिया सीड विल्कुल एकदम से फूल जाएगा तो यह देखिए विल्कुल अच्छे से फूल गया है अभी से मैं एक मिक्सर में ग्राइंड करूंगी तिसके साथ मैं यू लूँगे आपका मिक्सर ग्राइंडर जो है जार काफी ज़ादा क्लीन होना चाहिए अपको फेस पर लगाना है इसलिए बिल्कुल क्लिन होना चाहिए और उसके बाद आप इसे ग्राइंड कर लेंगे तो कुछी तरह का तरीके का पैक दिखेगा और चीया सीड की हम बात क करता है इसकीन को अज्य सब्सक्राइब करता है और मिल्क में हमेरे स्कीन को हाइडिट करता है इसकीन के पीच लेटल को क mówi कट्रॉल करता है हमारे स्कीन पर रद्राइनेस को दूर करता है और milk दाग धबो को भी दूर करता है एलो बेरा हमने mix किया है एलो बेरा हमारे skin को hydrate करता है skin में पानी की कमी नहीं होने देता है skin को tight बनाता है glowing बनाता है और साथ ही साथ हमारे skin के fairness को भी बरकरा रखता है एलो बेरा anti-bacterial का भी good पाये जाता है skin पर दाग धबे आने से रोकता है केल मुआ से आने से रोकता है उसके बाद हमने friends ये सावल लेने के पहले ही लगाया था और सावल लेने की बाद की एक cliff है friends जो की बहुत ही ज़्यादा skin bright और spotless glowing दिख रही थी उसके बाद हमने ये papaya gel use कर लिया है आप भी इस तरीके से इस remedy को इस्तेमाल कर सकते हैं तुरंत कर तुरंत आपकी चेरे पर बहुत ही अच्छा सा glow और brightness दिखेगा इस skin काफी ज़्यादा tight दिखेगी पहले और अपकी skin में कितना ज़्यादा फर्द दिख रहा है आप लोग को भी साब दिख रहा होगा तो फ्रेंट्स अगर आप मेरे वीडियो पर फर्श्ट बार आएं तो फ्रीज चैनल को सपोर्ट कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप इसे इंटरेश्टेड हैं तो जरूर इस चिया सीट के फेस पैक को एक बार जरूर अपने फेस पर अपलाई करके देखिए बहुत ही अच्छा glow निखार skin tight दिखेगी इसकिन पर sun tining की समझता है तो वो भी आपको दूर होते हुए नजर आएंगे तो पैक लगा कर आपको कम से कम अपने फेस पर आधा घंटा रखना है उसके बाद आपको निकालना है पंदर मिनेट या दस मिनेट नहीं रखना है इसे बिलकुल आधा घंटा आप रिखिएगा कोई भी साइटिफिक्ट नहीं होगा और टाइप स्कीन वाले लगा सकते हैं आपकी कैसी भी स्कीन हो आप लगा सकते हो तो यहाँ पर हमने यह जो पापया जिल लगाया है यहां पर आप ऑईल भी यूज़ कर सकते हो बाद में कोको नेट ऑईल अगर आपकी ड्राइ इसकीन है नहीं तो आप डेली यूज़ के क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हो उसके बाद फ्रेंड हमने यह मसाज कर लिया है इस्टेप आइस्टेप जो है आपकी चेरे का बलड स तर्कुलेशन अच्छा रहेगा इस्किन टाइट रहेगी आप काफी ज्यादा रिलेक्स मैसूस करोगे तो देखा जाए तो मसाज बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है तो फ्रेंड चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाय टेक केर सी यू